हाय गाइस, मेरा नाम diptanu, आप सब देख रहे हो आप ही के चैनल diptanu shil को। दोस्तों, जब से मैंने आप लोगों को अपडेट दिया था कि ads on reels का अब मोनेटाइजेशन जो है अलग तरीके से आ गया है, आप लोगों में खलबली मच गया। बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड हो आप ads on reels के अपडेट को जानने के लिए, तो आज फिर से मैं आप लोगों को एक नया अपडेट ads on reels पे इंक्लूजन करके बताने वाला हूं। और ads on reels से जुड़े जितने भी मोनेटाइजेशन के रिलेटेड डाउट्स है, जो आप लोगों ने क्वेश्चन पूछे हो, वो सारा डाउट अपडेट के तहत क्लियरिफाई करने वाला हूं। तो वीडियो काफी ज्यादा नॉलेजेबल और इंफॉर्मेटिव होने वाला है, तो वीडियो को कहीं से स्किप मत करना, पूरा देखना तो ही पूरा नॉलेज मिलेगा। अभी दोस्तों आप लोग देख सकते हो मैं मोनेटाइजेशन का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को ओपन करके बैठा हूं और यहाँ पे जैसे बाकी टूल्स के सेटअप आ रहे हैं वैसे ही सेटअप अब ads on reels का भी आना शुरू हो गया। कल हमने आप लोगों को दिखाया था कि अब आप अगर आपके मेटा बिजनेस सुइट पे आओगे और मोनेटाइजेशन पे क्लिक करोगे तो आपको मोनेटाइजेशन के जो ऑप्शन है उस पे ads on reels का एक अलग से ऑप्शन दिखने के लिए मिलेगा, जिसके अंदर जाने पे हमें पता चल गया था कि आप लोगों को reels प्ले का अब पेमेंट मिलने वाला है। मगर यहाँ पे उसके बाद कल ही मैंने और एक ऑब्जर्वेशन किया है जहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो होता है, जैसे कि व्यू पेज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, वहाँ पे क्लिक करने पे आपको अब क्राइटेरिया में ads on reels दिखने के लिए मिलेगा। इसका सीधा सीधा मतलब ये बन रहा है कि ads on reels monetization eligibility criteria में डाल के Facebook आप लोगों को बताना चाह रहा है कि आने वाले कुछ दिनों में आप लोगों को सबको ads on reels का एक क्राइटेरिया प्रोवाइड किया जाएगा, एलिजिबल क्राइटेरिया, जिसको कंप्लीट करने पे आप आपके पेज को आपके प्रोफेशनल मोड पे जो प्रोफाइल है उसको भी ads on reels से मोनेटाइज कर सकते हो, जहां पे आपको आपके reels के यूनिक व्यूज के लिए, यूनिक प्ले के लिए पैसा मिलेगा अगर आपका reels एलिजिबल होगा तो। इसीलिए अब Facebook ने काफी सारे टेस्टिंग के दौरान ही अब इसको इंक्लूजन कर दिया है पेज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर। याद रखना, पेज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे वही टूल्स आते हैं जो टूल्स मोनेटाइज होते हैं क्राइटेरिया कंप्लीट करने पे। अगर ये इनवाइट ओनली प्रोग्राम रहता तो ये आपको आ, व्यू पेज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर दिखने के लिए नहीं मिलता। अब ऐसा हम एज्यूम कर रहे हैं क्योंकि अभी तक ऑफिशियल जानकारी आना बाकी है, तो हम यही कह सकते हैं कि टेस्टिंग फेज पे अभी चल रहा है। बहुत सारे क्रिएटर को कल ads on reels का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में इंक्लूजन हो गया, उसके साथ उनके बिजनेस सुइट के अंदर ads on reels का ऑप्शन आ रहा था। बहुत सारे लोगों ने कल मोनेटाइज किया ads on reels से, वो भी बोल के कि मुझे अब वो भी उन लोगों के तरफ से मुझे पता चला कि वो लोगों के reels पे अब डॉलर बनना शुरू हुआ है प्ले के, क्योंकि पहले से मोनेटाइज नहीं था, अब मोनेटाइज हुआ है। तो उस पे तुरंत जैसे ही वीडियो मोनेटाइज हो गया है reels से, वैसे ही उस पे ऐड आए या ना आए, मगर प्ले के लिए बोनस मिलना शुरू हो गया है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को एक चीज क्लियरिफाई कर देना चाहता हूँ कि जिसका भी ads on reels पे प्ले के लिए पैसा मिल मिलेगा करके Facebook पे आया है और उनको अभी ऑलरेडी मोनेटाइज कर दिया है Facebook ने, तो उनको अभी पैसा मिलना शुरू हो गया है। वो कम हो ज़्यादा हो मगर मिलना शुरू हो गया। और बहुत सारे लोगों ने ऐसे भी कमेंट किए हैं कि सर जैसे ads on reels का गेट प्ले का ऑप्शन आया है तब से हमारा अर्निंग जो है वो पहले से ज़्यादा हो गया। पहले जो ads on reels का मोनेटाइजेशन था हमारा पेज उससे अब ज़्यादा हो गया। अब यहाँ पे बहुत सारे डाउट भी क्रिएट हुए हैं, वो सारे डाउट क्वेश्चन मैंने आज लिया है जो कि मैं क्लियरिफाई करने वाला हूँ। और ये सिर्फ एक पेज का नहीं, यहाँ पे दूसरा एक पेज का आप देख सकते हो एग्जाम्पल, यहाँ पे भी ads on reels का आ गया है ऑप्शन। तो यहाँ पे मैं क्लिक करूंगा तो आप लोग देखना, जैसे मैंने कल दिखाया था वैसे ही अभी शो कर रहा है ads on reels का। और यहाँ पे भी आप देख सकते हो आ, किस तरीके से चीज़ों को ढाला गया है। अगर यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ मैं कहना चाहूँगा, कल आप लोगों को दो पार्ट पे जो ऑप्शन दिखने के लिए मिल रहा था कि एक पे गेट प्ले का और दूसरे पे ads on reels का, जो कि एड डिस्प्ले होने पे, उस पे थोड़ा सा यहाँ पे अंतर है। और दूसरे जो पेज है इस पे अगर हम क्रॉस करके देखें तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो आज थोड़ा सा इस पे चेंजेस हुआ है या नहीं, वो आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा सा अलग है चीज, यहाँ पे थोड़ा अलग है और जो और एक पेज पे आया है वहां पे थोड़ा सा अलग है चीज, मगर अभी ये ऑप्शन डाल दिया गया है। और उसके साथ अगर ओवरव्यू पे जाओ इस पेज के लिए, और ओवरव्यू पे जाने के बाद अगर हम लोग व्यू पेज एलिजिबिलिटी पे क्लिक करें तो यहाँ पे भी ads on reels का ऑप्शन अब आ गया है। क्योंकि ये पेज पहले से मोनेटाइज है इसीलिए सेटअप का ऑप्शन नहीं दे रहा है। अगर मोनेटाइज नहीं होता ads on reels से तो ऐसे ही सेटअप का गेट स्टार्टेड का ऑप्शन आता, जिस पे क्लिक करके आपको जैसे बाकी टूल्स को मोनेटाइज करना होता है वैसे ही इसको भी मोनेटाइज कर लेना है। और बहुत सारे केस पे ये कल परसों आया है, आपको आया कि नहीं आया ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना। और जिनका page already ads on reels से मोनेटाइज नहीं है उनको इस तरीके से नोटिफिकेशन यहाँ पे रिफ्लेक्ट करते हुए देखा गया है, जहाँ पे reels monetization के लिए एक्शन रिक्वायर्ड करके बोला जा रहा है। अब आता हूँ जो डाउट आप लोगों को क्रिएट हुआ है, जैसे ही ads on reels का अपडेट बैक टू बैक मेरे पेज पे आया है, यानी कि मेरे चैनल पे आया है, उसके बाद से खलबली मच गया है। तो मैं वो क्वेश्चन आप ही लोगों का लिया हूं। तो यहाँ पे पहला क्वेश्चन पूछा गया है, kis type ke video को original reels bola jaiga, music k saath reels banayenge to paisa milega ya nhi, kyunki copyright claim de raha hai, bina music k reels banaye तो कोई फायदा होगा क्या। तो यहाँ पे घुमा फिरा के कहूँ तो पहला जो यहाँ पे तीन चार क्वेश्चन एक ही जगह पे पूछ दिया है कि kis type ke video को original reels bola jaiga. तो kis type ke video, यानी कि जो वीडियो आप आपके खुद के क्रिएटिविटी यूज करके बनाओगे, अदर सोर्स से कुछ भी चीज यूज नहीं करोगे, उस पे पूरा का पूरा क्रिएटिव माइंड आपका होगा, वहां पे पूरा का पूरा जो वीडियो क्लिप्स होगा वो आपके द्वारा क्रिएट किया गया होगा, वो original reels होगा। अब एडिटिंग करके ओरिजिनल नहीं बन सकते, क्योंकि editing is not including any value to any platform. Editing एक स्किल है, क्रिएटिविटी नहीं है। क्रिएटिविटी आप क्रिएशन कर रहे हो, तो जो भी चीज आप क्रिएट करोगे वीडियो क्लिप, उसको डाल के आप मोनेटाइजेशन कर सकते हो हंड्रेड परसेंट, मगर वो पॉलिसी के दायरे में होना चाहिए। आप, आप कोई सेक्सुअल चीज बना दोगे तो वो मोनेटाइज नहीं होगा, क्योंकि वो पॉलिसी के अगेंस्ट है, भले वो क्लिप्स क्रिएटिविटी आपका हो। तो वो मेन बात है जो आपको बेसिक समझना है। बाकी music k saath reels banayenge तो पैसा मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्योंकि copyright claim आ रहा है। यहाँ पे आप क्वेश्चन भी पूछ रहे हो और साथ में आंसर भी दे रहे हो। एक तो आप ही कह रहे हो कि copyright claim आ जाता है, copyright claim आ जाता है, इसीलिए मैंने हर वीडियो पे आप लोगों को बताया है कि reels अगर क्रिएट करते हो Facebook पेज पे या Facebook प्रोफाइल पे, तो उस पे कोई भी music, भले वो Facebook के reels क्रिएशन वाला पार्ट पे ही क्यों ना हो, वो music को यूज नहीं करना है। बाकी अदर सोर्सेस से भी कोई music नहीं लेना है। अगर आप हर एक पर्टिकुलर reels के लिए खुद से music कंपोज करके बना सकते हो तो भाई यूज करो, बाकी केस पे मत करो, क्योंकि वहां पे copyright claim आता है और आपका reels जो है वो एलिजिबल फिर नहीं रहेगा मोनेटाइजेशन के लिए। इवन पेज भी उससे अनओरिजिनल कंटेंट का इशू पे आ जाता है। आखिर में जो यहाँ पे पूछा गया है वो है बिना music k reels बनाए का तो फायदा ही क्या होगा। यहाँ पे ये वो लोग बोलेंगे जो लोग सिर्फ और सिर्फ डिपेंड है दूसरे के कंटेंट पे, खुद का कुछ क्रिएटिविटी नहीं है, खुद कुछ क्रिएट नहीं कर सकते। क्योंकि original reels बिना music के बनाए हुए Facebook प्लेटफॉर्म पे आप जाके देखना, थोड़ा सर्च करके, बहुत अच्छा कर रहा है, बहुत पैसा भी छाप रहा है। कुकिंग एक ऐसा कैटेगरी है जहाँ पे कुकिंग, स्ट्रीट फूडिंग, फूड दिखा के, खाना दिखा के, खाना खा के कितने सारे reels वायरल हो रहे हैं। तो वो reels पे music भी नहीं है, वॉइस ओवर करके वीडियो क्लिप्स उठा के लाते हैं, फिर डाल के पैसा कमा रहे हैं। तो ऐसा कोई बात नहीं है कि कोई फ़ायदा नहीं है। जिनको वो दिखता नहीं है वो कर नहीं पाते, जिनको दिखता है वो कर पाते हैं। आपको करना है कि नहीं करना है वो आपके ऊपर है, वो मैं आपको फोर्स नहीं कर सकता। बाकी बिना music के भी अच्छे reels बन सकते हैं, मिलियंस पे रीच पहुंच सकते हैं, लोगों ने ऑलरेडी करके प्रूव कर दिया है। दोस्तों अगला जो सवाल है वो है क्या instagram का reels जो है उसको Facebook पे सेम टू सेम अपलोड कर देंगे तो क्या होगा? मतलब इनका पूछने का मतलब यही है कि जो reels हम instagram पे डालते हैं वही reels को हम Facebook पे भी डाल सकते हैं कि नहीं, सेम reels को अगर डालेंगे तो कोई इशू तो नहीं होगा। तो यहाँ पे आपको समझना पड़ेगा, अगर आपका Facebook पेज या फिर Facebook प्रोफाइल आपके instagram अकाउंट के साथ लिंक्ड है, उस केस पे अगर आप instagram पे एक ऑप्शन होता है रिकमेंडेड टू फेसबुक उसको ऑन करके रखे हो, शेयर टू फेसबुक उसको ऑन करके रखे हो, उस केस पे आप जो भी reels instagram पे डालोगे वो ऑटोमेटिकली Facebook पेज पे या प्रोफाइल पे भी आ जाता है। उस केस पे आप Facebook पेज पे या प्रोफाइल पे दोबारा कंटेंट, सेम कंटेंट को पब्लिश नहीं कर सकते हो। अगर रिकमेंड टू फेसबुक को बंद करके रखे हो, ऑन नहीं किए हो, या फिर शेयर टू फेसबुक को बंद करके रखे हो, तो आप सेम instagram के जो reels आप डाल रहे हो वही सेम reels को फेसबुक पे भी at a time simultaneously upload कर सकते हो। आगे पीछे मत करना, नहीं तो कोई दूसरा आदमी आपके instagram से आपसे पहले कंटेंट उठा के उनके Facebook पेज पे डाल देगा। फिर जाके जब आप डालोगे अपने ही Facebook पेज पे अपने ही बनाया हुआ ओरिजिनल कंटेंट को, तो वो फेसबुक के नज़र में रीयूज रीपर्पस कंटेंट होगा, तो उस पर आपको reels पे अनओरिजिनल कंटेंट का इशू आ सकता है। दोस्तों अगला जो सवाल है वो है, और जो reels फेसबुक पे पहले से uploaded है 26 april से पहले वाला, उन वीडियो पे कोई प्रॉब्लम है क्या? ads on reels disable हो जाएगा या उन सभी पर ऐड चलेगा? यहाँ पे ऐड 26 तारीख, अप्रैल 26 तारीख के बाद चलना, प्ले का पैसा मिलना, उसके साथ डिसेबल होने का कोई रिलेशन नहीं है। पहले तो ये आपको क्लियर कर लेना है। डिसेबल होगा कि नहीं होगा वो 26 अप्रैल के ऊपर डिपेंड नहीं करता, वो reels मोनेटाइजेशन के ऊपर डिपेंड नहीं करता। डिसेबल होना डिपेंड करता है आपके फेसबुक पॉलिसी रूल्स गाइडलाइन के पालन करना या ना करने के ऊपर। तो अप्रैल 26 के बाद आपके ads on reels अगर ऑन होगा तो आपके वो पहले के reels डिसेबल हो जाएगा, इसका कोई यहाँ पे मैं एक्सप्लेनेशन नहीं दे सकता क्योंकि कोई संपर्क नहीं है। हाँ, ये ज़रूर बता सकता हूँ, अगर आप पॉलिसी रूल्स गाइडलाइन के खिलाफ जाके वीडियो बनाओगे, वो आप 26 तारीख ही हो, आने वाले एक साल बाद ही हो या फिर एक साल पहले का ही हो, उस पर इशू कभी भी आ सकता। बाकी 26 अप्रैल से पहले जो भी आपने reels डाले हो, अगर 26 अप्रैल के बाद से जो अपडेट आया है ads on reels पे, वो अगर आपके पेज पे ऑलरेडी आ चुका है, आपने कर लिए हो मोनेटाइज या फिर पहले से ही है और अभी इंक्लूजन हुआ है, तो पुराने वीडियोस पे भी अर्निंग प्ले का ऐड होना शुरू हुआ है। वो हमने ऑलरेडी बहुत सारे स्क्रीनशॉट आप ही के द्वारा आया है तो मैंने देखा है। और बहुत सारे लोगों को ये भी डाउट है कि 26 अप्रैल के बाद जब से मैं देख रहा हूँ मेरा अर्निंग दिन भर दिन वहां से reels प्ले का जो अर्निंग हो रहा था वो घट रहा है। ऐसा क्यों हुआ है? घट वट कुछ नहीं रहा है, वो सिर्फ मेटा बिजनेस सुइट पे जो भी वो लोग बैक एंड डेवलप करते हैं उन लोगों का ग्लिच एरर बग के वजह से हो रहा है, वो धीरे धीरे ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगा। आपको उसका टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेना है। अगर आप original reels क्रिएटर हो, आपको सिर्फ कंटिन्यूअसली reels पे फोकस करना है और reels डेली बनाते जाना है पेज। तो अगला जो क्वेश्चन आया है वो आया है ads on in reels plus get paid for play वाला डिटेल से बताएंगे कितने व्यू या कितने प्ले कितना पैसा बन सकता है। अब कितना व्यू पे कितना पैसा बनेगा वो जो आपके reels पे व्यू होने पे मिलेगा वो Facebook ने कहीं पे लिख के नहीं रखा है अभी, मगर बोला है पर प्ले के पैसा दिया जाएगा। अब वो डिपेंड करेगा, उतार चढ़ाव रहेगा, आरपीएम ज़्यादा कम जैसे होता है वैसे प्ले का भी ज़्यादा कम होगा, मगर क्योंकि ये नया फीचर है, न्यू आया है, तो पहले पहले ये अच्छा खासा लोगों को देगा, बाद में जाके वो धीरे धीरे कम हो जाएगा जब कंपटीशन बढ़ जाएगा, ज़्यादा लोग reels डालेंगे। तो यहाँ पे आपको इस पे फोकस करके टाइम वेस्ट ना करके आपको reels पे फोकस करना है। अच्छे से reels बनाओ, अच्छे से reels को वायरल करो, पेज को ग्रो करो। बाकी सारे चीज़ जो है वो है after process result, result automatically आएगा, वो बाई प्रोडक्ट है। आप प्रोडक्ट को अच्छे बनाओ, प्रोडक्ट क्वालिटी पे फोकस करो, प्रोडक्ट को मार्केटाइज करो अच्छे से। जब मार्केट आपके प्रोडक्ट को एक्सेप्ट करेगा, चीज़ें एक्सेप्ट होता जाएगा, फिर आपका रिजल्ट आना ही है। तो ये जो है वो एंड प्रोडक्ट होता है, उसको लेके आपको समय व्यतीत नहीं करना है। Sir ads on reels Instagram पर आएगा क्या? ये ads on reels जैसे आया है तब से ही क्वेश्चन है। तो ads on reels बहुत पहले आया है ऑलरेडी। अब ads on reels पे मोनेटाइजेशन पे कुछ इंक्लूशंस हो रहा है। तो जब ads on reels आया था Facebook पे, तभी वो instagram पे भी आया था, इनवाइट ओनली प्रोग्राम था, सिलेक्टिव क्रिएटर को मिला। अभी भी instagram पे सिलेक्टिव क्रिएटर्स उसका फायदा उठा रहा है और अब धीरे धीरे Facebook उसको और ज्यादा रोल्ड आउट कर रहा है। तो ads on reels का मोनेटाइजेशन अब instagram पे भी और ज्यादा आना शुरू हुआ है। आपको कब आएगा वो मैं नहीं बता सकता, वो सिर्फ Facebook का जो एल्गोरिदम है वो डिसाइड करता है। जिसको चूज करेगा, जिसका व्यू ज्यादा आएगा, निश ओरिएंटेड होगा, ओरिजिनल कंटेंट होगा, Facebook और instagram के रूल्स गाइडलाइंस को पालन करके होगा, उनको जल्दी आ सकता है, इसका हम लोग उम्मीद कर सकते हैं। बाकी instagram पे already ads on reels monetization available है, लोगों को मिलना शुरू हुआ है, बहुत लोग उससे कमा भी रहा है। आपको मिला कि नहीं मिला जरूर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना, और जिनको नहीं मिला वो लगे रहो, लगे रहोगे तो मिलेगा, सब कुछ पॉसिबल होगा। इसी नोट पे इस वीडियो को करूंगा एंड। अगर वीडियो पसंद आया है दबा के लाइक कर देना। कोई भी दोस्त मेरे चैनल पे नए नए आए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूं अगले वीडियो के साथ, तब तक आप लोग खुश रहो, आबाद रहो और मम्मी प्रणाम करो दोस्तों। बाय।